का स्वागत करता हूँ। जैसे कि लेक्चर नंबर 18 है जो स्पेशल टाइमर पर डिपेंड है, मीन्स ऐसा टाइमर जो हाई स्पीड टाइमर है जिसका time base time base 10 millisecond है या फिर 1 मिली सेकेंड है। मीन्स टाइम बेस बोल लो या टाइम रेजुलेशन बोल लो, बोथ आर सेम. ठीक है, इस पे बेस हम आज क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इससे पहले लेक्चर नंबर 14, 15, 16, 17 मैंने और इसके टाइमर के बारे में पढ़ा है काफ़ी अच्छे से, उसमें कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व किए हैं और थ्योरी पढ़ा है। अगर उस लेक्चर को आप लोग नहीं देखें तो कृपया उस लेक्चर को देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। हमारा टाइमर टॉपिक का लास्ट ये टॉपिक रह जाता है हाई स्पीड टाइमर, कि हाई स्पीड टाइमर हम कहाँ यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं, इस पे हम आज प्रोग्राम को बनाएंगे। जैसे मैंने दो क्वेश्चन लिख रखा है, इसके अलावा फिर एक और क्वेश्चन लिखूंगा, उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे और समझेंगे कि हाई स्पीड का क्या मतलब है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं आपको तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे समझिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, make a logic diagram when PB press output contactor K1 on and off for 5 second and the process is repeat until stop button is not pressed. बता रहा है, बोल रहा है कि एक ऐसा लॉजिक डायग्राम बनाई है जिसमें एक पुश बटन है जिसको प्रेस करने से आउटपुट कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है और ऑफ होता है। ऑन होता है पाँच सेकंड के लिए, ऑफ भी होता है पाँच सेकंड के लिए। तो ऐसा एक प्रोग्राम बनाइए और ये प्रोसेस जब तक रिपीट होते रहे, जब तक हम स्टॉप बटन खुद से हम इसको स्टॉप ना करें, अपने आप ये प्रोसेस अंटिल चलते रहें। तो उम्मीद है क्वेश्चन समझ गए होंगे कि आपके पास एक पुश बटन है जिसके द्वारा एक आउटपुट को पाँच सेकंड के लिए ऑन कराना है, पाँच सेकंड के लिए ऑफ कराना है। ये प्रोसेस मतलब इनफाइनाइट टाइम तक चलते रहे जब तक ये हम इसको स्टॉप ना करें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू क्या बोला, make a logic in a such way generate pulse. Pulse generate करने के लिए आप एक ऐसा लॉजिक डायग्राम बनाइए और पल्स कितना जनरेट करना है, 50 पल्स पर सेकेंड, एक सेकेंड में 50 पल्स जनरेट हो। और ऐसा भी बोल रहा है एक सेकेंड में 500 पल्स पर सेकेंड, मीन्स एक सेकेंड में 500 पल्स जनरेट हो। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हम जब आगे स्टेपर और Servo motor पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम स्टेपर Servo motor को ऑपरेट करने के लिए पल्स पे हम चलाते हैं, तो वहाँ हम पी डब्ल्यू एम टेक्निक यूज करते हैं, P W M pulse pulse width modulation, pulse width modulation जिसे हम बोलते हैं। तो सेम टू सेम वहाँ इंस्ट्रक्शन से यूज कर सकते हैं, या फिर हम जो टाइमर का कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर रहेगा तो हम यहीं से पी डब्ल्यू एम के टेक्निक को फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए, आपको काफ़ी कुछ मतलब नया सीखने को मिलेगा, मैं उम्मीद करता हूँ। पहला क्वेश्चन थोड़ा सिंपल है, मैं इसको सॉल्व करके दिखा देता हूँ, देन आफ्टर इस पर हम मूव करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या, मेक अ लॉजिक डायग्राम। अब देखिए क्या एक लॉजिक डायग्राम बनाइए, मैं बना देता हूँ आपके लिए, यहाँ से बना देता हूँ।
एक आपके पास बोल रहा है कि पुश बटन है, तो मान लेता है एक्स जीरो एक पुश बटन है, और आउटपुट कॉन्टेक्टर ऑन कराने के लिए हम एक यहाँ पे मेमोरी बिट यूज कर लेते हैं, मेमोरी बिट को ऑन करा लेते हैं और इस मेमोरी बिट की यहाँ पे होल्डिंग दे देते हैं। अच्छा, मेमोरी बिट क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि जो हमारा टाइमर होता है उसे कांस्टेंट पावर सप्लाई की आवश्यकता होती है। अगर मैं स्विच से ही आउटपुट कनेक्ट कर दूं या फिर टाइमर कनेक्ट कर दूं तो जितना समय तक प्रेस रहेगा टाइमर चलेगा, अदरवाइज उसके बाद टाइमर ऑफ हो जाएगा, जैसे कि मैं बताया हूँ कि। तो अब देखिए, इसीलिए मैं मेमोरी बिट का हेल्प ले रहा हूँ कि एक्स जीरो को प्रेस करके मेमोरी बिट को हाई करा लेंगे और मेमोरी बिट होल्ड हो जाएगा तो ऑलवेज पावर को सप्लाई देगा। अब यहाँ इस मेमोरी बिट की हेल्प से हम आउटपुट को ऑन करा लेते हैं वाई जीरो। ये हमारा मेन आउटपुट होगा, ये हमारा क्या होगा, आउटपुट होगा, मेन आउटपुट होगा। तो जैसे ही एक्स जीरो को प्रेस करेंगे, push button P B one को जैसे ही प्रेस करेंगे एम जीरो हाई होगा, एम जीरो का हाई होता है आउटपुट ऑन हो जाएगा। आउटपुट ऑन कितने समय तक कराना चाहिए, फाइव सेकंड के लिए। तो हम एक टाइमर यूज कर लेते हैं यहीं से कि जब आउटपुट ऑन हो उसके पाँच सेकंड बाद, तो हम देखिए पाँच सेकंड के बाद के लिए एक टाइमर यूज कर लेते हैं। थोड़ा सा और आगे मैं कर लेता हूँ, टी एम आर मान लेते हैं हमारा टी वन टाइमर है। अब पाँच सेकेंड के लिए हम हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर मान के चलते हैं। तो पाँच सेकेंड के लिए हमको के की वैल्यू प्रीसेट वैल्यू फिफ्टी पुट करना पड़ेगा, आउटपुट ये ऑन हो जाएगा। ठीक है, जैसे ही आउटपुट ऑन होगा, ऑन होने के उसी समय टाइमर भी चलने लगेगा। टाइमर एक्टिव कब होगा, 50 सेकेंड मीन्स 50 प्रीसेट वैल्यू 50 है तो पाँच सेकंड के बाद एक्टिव होगा। तो पाँच सेकंड के बाद ये आउटपुट ऑफ हो जाना चाहिए। तो इस टाइमर का एनसी को मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ। इस टाइमर का एनसी मीन्स टी वन का एनसी यहाँ पे यूज कर लिया, ताकि जैसे ही टाइमर पाँच सेकंड कंप्लीट करे तो आउटपुट को ऑफ कर दे। अब यहीं से एक और हम टाइमर यूज कर लेता हूँ। ये पाँच सेकंड के बाद ऑफ हो गया, जैसे ही स्विच प्रेस किए तो ये ऑन था, पाँच सेकंड के बाद ऑफ हो गया। अगेन इसको ऑन कराना है ना कि ये साइकिल तो रिपीट करना इनफाइनाइट टाइम तक, जब तक हम स्टॉप ना करें, तो फिर ये तो ऑफ हो गया, फिर इसको ऑन कराना पड़ेगा ना पाँच सेकंड के बाद। तो अब देखिए फिर हमें दूसरा टाइमर ले लिया T M R T two, और ऑफ कराने के लिए के हंड्रेड ले लेता हूँ टेन सेकेंड। मीन्स जैसे ही एम जीरो प्रेस होगा तो ये भी टाइमर चलेगा, ये भी टाइमर चलेगा। जब ये पाँच सेकंड काउंटिंग कर लिया होगा तो ये भी तो पाँच सेकंड काउंटिंग कर लेगा। पाँच सेकंड काउंटिंग करने के बाद आउटपुट ऑफ हो जाए, फिर ऑन कराने के लिए हम इस टाइमर का हेल्प लेंगे। तो अब देखिए ये जो टी टू टाइमर मैंने यूज किया है, के की वैल्यू हंड्रेड दिया है, मीन्स ये टेन सेकंड के लिए चलेगा। जैसे ही टेन सेकंड कंप्लीट हुआ तो मैं इसको खुद इंटरप्ट कर दूं ताकि ये प्रोसेस रिपीट करे। तो हम टी टू का यहाँ पे एन सी यूज कर लेता हूँ। अच्छा, ये टाइमर को भी इंटरप्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम टी टू का एन सी यूज कर लेता हूँ। ये हमारा प्रोग्राम बनके तैयार हो गया। ये अच्छा, ये इटसेल्फ इंटरप्ट हो रहा है, जैसे कि लेक्चर नंबर 15 में मैंने timer interrupt by itself और मैनुअली कैसे इंटरप्ट करते हैं, इसके बारे में मैंने बताया दो तीन मेथड, आप उसको देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर था। मैं उसी को इसके ही खुद के आउटपुट से इसी को इंटरप्ट कर दे रहा हूँ ताकि ये प्रोसेस रिपीट होते रहे। और क्यों इंटरप्ट कर रहा हूँ और क्या रीजन है, मैंने काफ़ी अच्छे से लेक्चर नंबर 15 में, में भी बताया हूँ, उसको समझिए। अच्छा ठीक है, इस प्रोसेस को एक बार और समझते हैं। मेन फाइनली सर्किट बन गया है। अच्छा, प्रोग्राम कई तरीके से बन सकता है, मैं अभी इसमें भी मॉडिफाई करके इसको भी एक अलग तरीके से बनाऊंगा, फिर अलग भी एक और प्रोग्राम यहाँ पे भी अभी मैं बना के सेट रीसेट के माध्यम से दिखाऊंगा। ये प्रोग्राम कई तरीके से बन सकता है, ये पॉइंट मतलब आपकी सोच पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह लॉजिक लगा रहे हैं। पी बी वन को जैसे ही प्रेस करेंगे एम जीरो ऑन होगा, एम जीरो की होल्डिंग लगा रहा तो एम जीरो ऑलवेज ऑन होगा, एम जीरो ऑलवेज ऑन रहेगा तो एम जीरो एनसी बनेगा, ये भी एनसी है, आउटपुट हमारा ऑन हो जाएगा। शुरुआत में ही जैसे प्रेस बटन की है आउटपुट ऑन हो गया, आउटपुट ऑन होगा उसी समय ये हमारा ये भी टाइमर चलने लगेगा, ये भी टाइमर चलने लगेगा, क्योंकि सेम सप्लाई यहाँ पे आ रही है, दोनों एनसी है, तो ये चलने लगेगा। जब ये पाँच सेकेंड तक टाइमर ये चल जाएगा, पाँच सेकेंड तक, तो ये टाइमर एक्टिव होगा, टी वन एक्टिव होगा। टी वन का मैंने एनसी यहाँ पे यूज किया है तो पाँच सेकेंड के बाद एनसी एनओ में कन्वर्ट होगा, ये आउटपुट हमारा ऑन से ऑफ हो जाएगा। लेकिन अभी भी ये टाइमर चल रहा है क्योंकि ये टाइमर दस सेकंड का है। जैसे जब इसका पाँच सेकंड होगा तो इसका भी तो पाँच सेकंड होगा, एक ही साथ न चल रहे हैं। तो पाँच सेकंड के बाद ये छवा सेकंड करेगा, सिक्स सेवन, जब तक टेन सेकंड करेगा, जब इसका टेन सेकंड हो जाएगा तो टेन सेकंड के बाद टी टू एक्टिव होगा। टी टू जैसे ही एक्टिव होगा तो टी टू का मैंने एनसी यहाँ पे यूज किया है तो इसको इंटरप्ट कर देगा, मीन्स ये एनसी से एनओ बन जाएगा, फिर ये टाइमर जीरो हो जाएगा। इसी टी टू का एनसी यहाँ पे भी मैंने यूज किया है, ये भी जीरो बन जाएगा। अगर जीरो जैसे ही बनेगा तो फिर ये एनसी है, तो अब टाइमर एक्टिव तो नहीं है ना। जब जैसे ही टाइमर का preset value means accumulator value zero पर आ जाएगी तो फिर ये एनसी तो एनसी बना रहेगा। ये एनओ कब बनता है, जब ये इसका टेन सेकंड कंप्लीट हो जाए, तो जब तक टेन टेन सेकंड कंप्लीट नहीं होगा तो एनसी बना रहेगा, ये भी एनसी बना रहेगा, फिर आउटपुट हमारा ऑफ से ऑन हो जाएगा। अगेन ये प्रोसेस रिपीट होता रहेगा, रिपीट होता है। अगर इस प्रोसेस को हम स्टॉप करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एक्स टू यूज कर लो, यहाँ पे N C P B two use कर लो, P B two for stop के लिए हम पी बी टू कर लेते हैं, ये हमारा स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा स्टॉप के लिए। अगर आप चाहते हैं इस प्रोग्राम को और मॉडिफाई, यहाँ पे एन सी और एन ओ नहीं यूज करना चाहते हैं, ये जो टाइमर को खुद इट सेल्फ मीन्स इंटरप्ट हो रहा है, इसको अगर हटाना चाहते हो आप, ये मैंने एनसी यूज किया था तो इसको छोड़ दो, इसको डायरेक्ट ऐसे ही रहने दो। अगर आपको समझने में दिक्कत हो रहा, यहाँ पे एक नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन यूज कर लो। यहाँ पे ये जो टाइमर टी टू एक्टिव होगा तो टी टू यहाँ पे एक्टिव कर लो, दस सेकंड के बाद एक्टिव होगा, यहाँ पे Z R S T instruction use कर लो, जेड आर एस टी, और दोनों टाइमर को एक साथ रीसेट करा दो, ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो यहाँ पे T one to T two, ऐसा नहीं है टी टू यहाँ पर नहीं लिख सकते, टी वन यहाँ पे नहीं लिख सकते हैं। मीन्स ये सोर्स है और ये डेस्टिनेशन है, मीन्स इंक्रीजिंग ऑर्डर में जाना चाहिए। टी वन के बाद टी टू होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि टी टू यहाँ लिखो टी वन वहाँ लिखो तो मिस्टेक हो जाएगा। ये सोर्स है, मीन्स कहाँ से कहाँ तक, टी वन रेंज से टी टू दोनों टाइमर को, जैसे ये दस सेकंड के बाद ये टी टू टाइमर एक्टिव होगा, टी टू टाइमर एक्टिव होते ही ये एन ओ से एन सी बनेगा और Z R S T zone reset instruction है, दोनों टाइमर को रीसेट करेगा, ये प्रोसेस चलते रहेगा। ठीक है, स्टॉप करना चाहते हो तो इसको पी बी टू को प्रेस करके स्टॉप कर सकते हो। अच्छा, इसको ऐसे भी सेट रीसेट इंस्ट्रक्शन से भी बना सकते हो। मैं एक बार इसको भी बना देता हूँ। जब मैं सेट रीसेट इंस्ट्रक्शन बताया था तो उस समय भी मैं आपको बताया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो मैक्सिमम टाइम आपको प्रोग्राम में यूज होगा। देखिए सेट रीसेट से बनाना, अगर आप होल्डिंग नहीं देना चाहते, ये सब होल्डिंग नहीं देना चाहते तो सेट रीसेट पे आ जाइए। एक्स जीरो को प्रेस करेंगे, पी बी वन मान लेते हैं, पी बी वन को प्रेस करेंगे तो सेट कर दीजिए, S E T set memory bit को सेट कर दीजिए, मेमोरी बिट आपका सेट हो गया। अगर स्टॉप करना चाहते हैं तो स्टॉप के लिए एक्स वन ले लीजिए स्टॉप, और यहाँ से मेमोरी बिट को रीसेट कर दीजिए R S T M zero. ठीक है, अब देखिए एम जीरो से ही आप सेट है एम जीरो, तो एम जीरो से एक टाइमर, एम जीरो से आप आउटपुट ऑन करा लीजिए, वाई जीरो ये हमारा मेन आउटपुट है, ये ही सेम प्रोग्राम है, सेट रीसेट से बन रहा है काफी इजी तरीके से। ये आउटपुट हमारा चलिए चलने लगा। इसी आउटपुट की हेल्प से आप, ठीक है, इसी आउटपुट की हेल्प से एक टाइमर यूज कर लीजिए। उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे हैं। एक टाइमर यूज कर लीजिए, T M R T one K fifty पाँच सेकंड के लिए चलाना है, और एक और टाइमर यूज कर लीजिए, T M R T two K hundred. उम्मीद है कि समझ पा रहे हैं। और अच्छा, इसको स्टॉप करने के लिए यहाँ पे हम टी वन का एन सी यूज करें, पाँच सेकंड के बाद ये ऑफ हो जाए और ये टाइमर एक्टिव हो जाए, और इसे रीसेट कर देते हैं टी टू से, और यहाँ पे Z R S T instruction use करें, Z R S T T one to T two. ये हमारा सेट रीसेट से ये हमारा प्रोग्राम बन के तैयार हो गया। उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, इससे भी रीसेट कर सकते हो। अगर Z R S T instruction नहीं यूज करना चाहते हो, ठीक है, अगर ये इंस्ट्रक्शन नहीं यूज करना चाहते हो तो फिर आप ये इसको भी यूज कर सकते हो, या फिर इसी का टी टू का एन सी यहाँ पे यूज कर दो, टी टू का एन सी यहाँ पे भी यूज कर सकते हो। अपने आप ये प्रोग्राम रीसेट हो जाएगा सेट रीसेट के माध्यम से। जहाँ होल्डिंग की आवश्यकता पड़ती है चाहे तो आप इस तरह होल्डिंग लगा लो या फिर सेट या रीसेट इंस्ट्रक्शन का यूज करके आप इस प्रोग्राम को बना सकते हो। काफ़ी इजी तरीके, कई तरीके से प्रोग्राम बन सकता है, सिंपल है। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे। अच्छा, अब देखिए हम Question नंबर वन सॉल्व हो गया, Question नंबर टू को सॉल्व करके मैं दिखाता हूँ। Question नंबर टू बोल रहा है कि make a logic in a such way generate pulse 50 pulse per second और 500 पल्स पर सेकेंड। कह रहा कि एक ऐसा लॉजिक डायग्राम, अच्छा ये एक सर्किट क्या है, पाँच सेकेंड के लिए ये ऑन ऑफ हो रहा है, तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा आउटपुट का, तो आउटपुट का ऐसे बनेगा कुछ, मीन्स ये यहाँ पे इनिशियली ऑफ था, इनिशियली ऑफ था ना, जब स्विच ऑन करेंगे तो आउटपुट हमारा ऑन हो जाएगा, और ये ऑन कितने सेकंड के लिए रहेगा, पाँच सेकंड के लिए, फिर पाँच सेकंड के बाद ऑफ हो जाएगा, फिर पाँच सेकंड के लिए ऑन हो जाएगा। तो ये क्या है, एक पल्स बना है, पल्स। दोस्तों लाइट बग गया है, लाइट आना दीजिए फिर इसका मैं सॉल्यूशन दूंगा आपको। दोस्तों अब पल्स के बारे में समझते हैं। ये पाँच सेकंड के लिए ऑन और पाँच सेकंड के लिए ऑफ हो रहा था, ठीक है। पल्स, ये पल्स हमको इस तरह का वेवफॉर्म मिलेगा। पल्स का क्या मतलब हुआ कि मीन्स ये हमारा पल्स होता है ऑन, फिर ये ऑन हुआ, मीन्स सेम सेम एम्पलीट्यूड ऑन, ये पल्स होता है। मीन्स एक बार ऑन होके ऑफ होगा तो वो हमारा एक पल्स देगा। जैसे कि ये ऑफ था, यहाँ से फिर ऑन हुआ तो यहाँ से एक पल्स मिल गया, फिर ऑफ फिर ऑन। अगर मैं यहाँ से, अगर आप ऐसे समझो, अगर एक बार जैसे ही स्विच ऑन किया यहाँ से लेके ये हमको एक पल्स मिला पी वन, और इसके बाद ऑफ हुआ, फिर ये पी टू एक पल्स मिला, फिर ऑफ हुआ, फिर एक पल्स पी थ्री मिला। तो ये, ये, ये कैसे मिल रहा है, एक बार ऑन एक बार ऑफ होना मीन्स इसका टाइम पीरियड यहाँ तक है, ये यहाँ तक इसका टाइम पीरियड है। अच्छा टाइम पीरियड क्या होता है, जो एक ही साइकिल मीन्स एक ही प्रोसेस को बार बार रिपीट हो वही उसका टाइम पीरियड है। मीन्स ये ऑफ ऑन हुआ फिर ऑफ हुआ फिर ऑन हुआ फिर ऑफ हुआ, इसको इग्नोर करिए आप, यहाँ तक एक टाइम पीरियड है। मीन्स ऑन हुआ ऑफ हुआ फिर ऑन हुआ फिर ऑफ हुआ फिर ऑन हुआ फिर ऑफ हुआ। मीन्स देखिए ये प्रोसेस बार बार रिपीट हो रहा है, ये ऑन फिर ऑफ हुआ फिर ऑन फिर ऑफ हुआ, मीन्स यही प्रोसेस बार बार रिपीट हुआ, तो इसका टाइम पीरियड ये हुआ। अगर पाँच से पाँच सेकंड के लिए ऑन हो रहा, पाँच सेकंड के लिए ऑफ हो रहा, तो इसका टाइम पीरियड टेन सेकंड के लिए हो गया, इसका टाइम पीरियड टेन सेकंड हो गया। तो एक बार ऑन फिर ऑफ हुआ तो एक पल्स हमको मिला।
फिर ये ऑन हुआ, फिर ऑफ हुआ, तो हमको यहाँ से यहाँ के बीच में एक पल्स मिला। मीन्स पल्स, एक पल्स फाइंड आउट करने के लिए एक बार ऑन और एक बार ऑफ होता है। मीन्स ये डिसकंटिन्यूअस पावर सप्लाई, एक बार ऑन एक बार ऑफ, एक बार ऑन एक बार ऑफ, तो इस तरह का ये हमको ये पल्स मिलता है। अच्छा, पीडब्ल्यूएम टेक्निक भी हम यूज कर लेते हैं। जैसे कि पीडब्ल्यूएम टेक्निक का क्या मतलब हुआ कि पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन, इस पल्स का जो विड्थ है हम घटा भी सकते हैं बढ़ा भी सकते हैं। तो वो कैसे बढ़ाएंगे घटाएंगे, अच्छा इस प्रोग्राम में समझिए, पाँच सेकेंड के लिए ये ऑन हो रहा है, पाँच सेकेंड के लिए ऑफ हो रहा है। मैं अगर कहूँ कि ये छः सेकेंड के लिए ऑन हो जाए तो इसका ये पाँच सेकेंड के लिए ऑन हुआ है, मीन्स ये यहाँ पर पाँच सेकेंड के लिए ऑफ हुआ, ऑन हुआ, पाँच सेकेंड के लिए ऑफ हुआ है। मैं चाहता हूँ कि छः सेकेंड के लिए ऑन हो तो मीन्स यहाँ तक पहुँच जाएगा सिक्स सेकेंड के लिए। तो अब क्या करेंगे, के की वैल्यू यहाँ पे सिक्सटी पुट कर दे, छः सेकेंड के लिए ऑन हो गया। अब इस प, इस वीर पल्स की विड्थ बढ़ गई, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सेवेंटी लिख दूँ तो सात सेकंड के लिए ऑन होगा, टोटल टाइम पीरियड दस सेकंड है तो सात सेकंड के लिए यहाँ ऑन हो जाएगा। तो ऑफ कितने सेकंड के लिए, अगर सात सेकंड के लिए ऑन हुआ तो ऑफ तीन सेकंड के लिए होगा, तीन सेकंड के लिए। मीन्स ऐसे ही इसका पल्स को हम बढ़ा सकते हैं। घटाना चाहते हैं तो यहाँ पे के की वैल्यू कम करते जाइए। अगर मैं यहाँ पे ट्वेंटी पुट कर दूं मीन्स टू सेकेंड के लिए ऑन होगा, एट सेकेंड के लिए ऑफ हो जाएगा। तो इससे क्या हो रहा है, पल्स का विड्थ घट या बढ़ रहा है, इसीलिए हम इसे पी डब्ल्यू एम टेक्निक भी बोलते हैं। आगे हम पी डब्ल्यू एम का फॉर मीन्स इंस्ट्रक्शन यूज करेंगे। पी डब्ल्यू एम एक आ जाता है पी डब्ल्यू एम और एक जी पी डब्ल्यू एम, दो इंस्ट्रक्शन होता है। आगे भी हम इनका यूज समझेंगे, लेकिन अगर आपका बेसिक स्ट्रांग रहेगा तो आप टाइमर से भी पी डब्ल्यू एम टेक्निक को फाइंड आउट कर सकते हैं। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। अब सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Make a logic wait. Question number two को इसी सर्किट के माध्यम से हम सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करते हैं देखिए, क्वेश्चन नंबर टू बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम यहाँ पे हाई स्पीड टाइमर यूज करेंगे। देखिए एक बोल रहा है लॉजिक जनरेट कीजिए इस तरह कि जिससे 500 पल्स फिफ्टी पल्स पर सेकेंड को जनरेट किया जाए। मीन्स एक सेकेंड में 50 पल्स को जनरेट किया जा सके। मीन्स पल्स का ये मतलब मैं जैसे समझाया था, एक बार ऑन हो जाए फिर ऑफ फिर ऑन फिर ऑफ, ये हमारा पल्स है। ये P1 पल्स है, ये P2 पल्स है, ये पल्स थ्री। ये जो बीच वाला पोर्शन है ये ऑफ है, मीन्स ऑफ है, ये वाला ऑन है। तो इसका टाइम पीरियड हम ऐसे निकाल लेते हैं, कहाँ से ऑन हुआ और कहाँ ऑफ हुआ है, इसका एक टाइम पीरियड ये हुआ। तो इस जैसे कि इस सर्किट का इस सर्किट का टाइम पीरियड हंड्रेड है क्योंकि फिफ्टी मिली पाँच सेकंड के लिए ऑन हो रहा है, पाँच सेकंड के लिए ऑफ हो रहा है, मीन्स टेन टेन सेकंड इसका टाइम पीरियड है। अब देखिए हमको 500 pulse fifty pulse fifty pulse per second generate करना है। अब इसके लिए क्या कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे यहाँ पे समझिए। अब जैसे जो आप टाइमर यूज करते हो, एक टाइमर जैसे यूज करते हो, हम टाइमर के लिए वैल्यू क्या जानते हैं, desire value is equal to इन सेकेंड में equal to preset value multiply by time base. Timer का टाइम बेस क्या है। अब देखिए अगर यहाँ पे समझिए डिजायर वैल्यू, अभी इस क्वेश्चन को समझाने से पहले मैं अच्छा हाँ समझा देता हूँ। डिजायर वैल्यू हमको नहीं पता, हम चाहते हैं कि डिजायर वैल्यू हमारा एक सेकेंड हम लेते हैं, एक सेकेंड डिजायर वैल्यू हमारा एक सेकेंड है, प्रीसेट वैल्यू का हमको कैलकुलेशन करना है। टाइम बेस मैं हंड्रेड मिली सेकेंड का जो टाइमर है, हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर ले रहा हूँ, तो टाइम बेस हंड्रेड मिली सेकेंड और प्रीसेट वैल्यू पीबी को वन सेकेंड इक्वल टू हज़ार हंड्रेड मिली सेकेंड। अब ऊपर सेकेंड है नीचे मिली सेकेंड है तो कटेगा नहीं, तो इसको सेकेंड में अच्छा एक सेकेंड इक्वल टू एक हज़ार मिली सेकेंड, तो यहाँ पे एक हज़ार मिली सेकेंड लिख दें क्या, एक हज़ार मिली सेकेंड बटे हंड्रेड मिली सेकेंड, मिली सेकेंड से मिली सेकेंड गया और हंड्रेड से डबल जीरो गया, मीन्स टेन। प्रीसेट वैल्यू टेन आ गया। अगर हम के की वैल्यू, प्रीसेट वैल्यू ही के की वैल्यू होती है, तो के की वैल्यू प्रीसेट वैल्यू टेन रखें तो हमारा डिजायर वैल्यू कितना वन सेकेंड। अगर एक सेकेंड के लिए आपको टाइमर चलाना है तो प्रीसेट की वैल्यू आप टेन पुट करोगे, ठीक है। अगर एक सेकेंड के लिए आपको टाइमर चलाना है तो प्रीसेट की वैल्यू यहाँ पे लिख देता हूँ, अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि एक सेकेंड चलाना है तो के की वैल्यू आप यहाँ पे टेन पुट करते हो, तो टेन पुट करने का मतलब हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर है तो टेन पुट करोगे तो वन सेकेंड के लिए चलेगा। अगर अब मैं ये बोलूँ कि के की वैल्यू अब फाइव पुट कर दूँ, के फाइव, तो ये टाइमर कि, कितने सेकंड के लिए चलेगा? अगर मैंने इसको आधा किया तो ये भी सेकंड आधा हो जाएगा, means half second, zero point five second लिख दे। मीन्स अगर के की वैल्यू यहाँ पे मैं फाइव पुट कर देता हूँ, एक सर्किट बना दूँ आपके लिए, यहाँ पे T M R T one और के के फाइव, अगर मैं एक हमारा ये टाइमर है, मान लो यहाँ पे एक इनपुट है, जैसे ही इनपुट को मैं प्रेस करूँगा ये टाइमर के फाइव लिखा हूँ, के फाइव लिखा हूँ, मीन्स जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड के लिए ऑन होगा, तो फ्रैक्शनल वैल्यू हटा देते हूँ, वन सेकेंड के जगह पर क्या मैं यहाँ पे एक हज़ार मिली सेकेंड लिख दूँ, यहाँ पे एक हज़ार मिली सेकेंड मीन्स पाँच, सॉरी यहाँ पर आ जाओ, एक सेकेंड इक्वल टू कितना लिख सकता हूँ, एक हज़ार मिली सेकेंड लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे मैं एक हज़ार मिली सेकेंड लिख देता हूँ। इस पॉइंट को समझिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक हज़ार मिली सेकेंड, एक हज़ार मिली सेकेंड मीन्स के के की वैल्यू अगर टेन रखोगे तो एक सेकेंड चलेगा, या फिर इसे एक हज़ार मिली सेकेंड भी बोल सकते हो। अगर के की वैल्यू हाफ कर दिया, के की जगह पर दस की जगह पर पाँच पुट, फाइव पुट कर दिया तो इसका भी आधा हो जाएगा, मीन्स पाँच सौ मिली सेकेंड। अच्छा, दोनों साइड में फाइव से फाइव अगर काट दें तो यहाँ क्या होगा, hundred milli second equal to K equal to one. अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर आपका फाइंड आउट हो गया, मीन्स ये हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर था, यहाँ पे हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर लिया। अब देखिए के की वैल्यू अगर आपने के इक्वल टू वन पुट कर दिया तो ये हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ऑन या फिर ऑफ होगा। ये अगर के की वैल्यू मैं यहाँ पर वन पुट कर दूं वन, और इस टाइमर का आउटपुट हम यहाँ से टी वन और यहाँ से एक आउटपुट वाई जीरो को ऑन करा दूं तो ये कितने सेकंड के लिए ऑन होगा, हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए, बस हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए। अगर के की वैल्यू वन रखूं तो हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ये ऑन होगा। मीन्स ये कितना, अगर मैं के, अगर के की वैल्यू यहाँ पे वन पुट कर दूं, के की वैल्यू वन यहाँ पे पुट कर दूं और के की वैल्यू टू यहाँ पे पुट कर दूं, तो ये किस तरह का पल्स जनरेट करेगा। हाँ, के मीन्स वन मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ये ऑन होगा, और ये कितना, ये के इक्वल टू टू है तो टू हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ऑन होगा। मीन्स ये इससे हमारा जो पल्स मिलेगा, इसको मैं हटा रहा हूँ, इससे जो हमारा पल्स मिलेगा, मीन्स जैसे ही हम सर्किट का जैसे वर्किंग समझे थे कि पीबी को प्रेस करें एम जीरो ऑन होगा, ऑलवेज एम जीरो का ऑन होने से टी वन का एनसी मैंने यूज किया इसका, तो वाई जीरो ऑन हो गया, वाई जीरो ऑन हो गया, मीन्स वाई जीरो ऑन हो गया। अब देखिए वाई जीरो कितने समय के लिए ऑन हुआ, के, के की वैल्यू मैंने वन पुट किया है, मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ये ऑन हो जाएगा। हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए, सॉरी हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए, हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ये ऑन हो गया। जैसे ही हंड्रेड मिली सेकेंड हुआ तो वही टाइमर ये भी है, सेम कनेक्शन है, तो ये भी जब इसमें हंड्रेड मिली सेकेंड हो रहा होगा तो इसमें भी हंड्रेड मिली सेकेंड होगा। जैसे इसका के की वैल्यू टू रखा तो टू मिली हंड्रेड सेकेंड होगा, तो इसका टी टू मीन्स जैसे ही ये टाइमर एक्टिव होगा टू हंड्रेड मिली सेकेंड के बाद, तो इसे रीसेट कर देगा पूरे टाइमर को, मीन्स ये हमारा आउटपुट ऑफ हो जाएगा। उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे हैं, ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये ऑफ हो गया। ऑफ कितने सेकेंड के लिए होगा, हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए भी ऑफ हो जाएगा। मीन्स एक टाइम पीरियड इसका कितना निकल रहा है, एक टाइम पीरियड इसका 200 मिली सेकेंड का आ रहा है। इसका टाइम पीरियड कितना निकल के आ रहा है, 200 मिली सेकेंड के लिए। मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ऑन हो रहा है, हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ऑफ हो रहा है। तो ये एक सेकेंड में कितना पल्स को जनरेट कर सकता है, एक सेकंड में ये कितना पल्स सेकंड को, अगर 200 में एक पल्स, 200 में एक पल्स जनरेट कर रहा है तो 1000 में कितना पल्स जनरेट करेगा, मीन्स 200 मिली सेकेंड में एक पल्स जनरेट कर रहा है, क्योंकि एक ही पल्स ना मिल रहा है, ये तो ऑफ है, ऑन ही वाला पल्स होता है। तो अब दोनों साइड में फाइव का मल्टीप्लाई कर दो, मीन्स ये 200 इंटू पाँच मीन्स एक हज़ार milli second equal to five pulse. Means एक हज़ार मिली सेकेंड को आप एक सेकेंड लिख सकते हो, एक second equal to five pulse. Means अगर आप ऐसा टाइमर यूज करते हो जिसका टाइम बेस हंड्रेड मिली सेकेंड है, तो एक सेकेंड में, एक सेकेंड में वो पांच पल्स को जनरेट कर सकता है।
ये एक दो तीन चार पाँच, मीन्स ये एक सेकेंड की ये वैल्यू है। एक सेकेंड में अगर 100 मिली सेकेंड का टाइमर यूज कर रहे हो तो एक सेकेंड में ये पाँच पल्स को जनरेट कर सकता है। अगर मेरे यहाँ पे क्वेश्चन होता कि ऐसा एक लॉजिक बनाइए जिसमें हमारा, अ, timer means, अ, five pulse per second generate हो, फाइव पल्स पर सेकेंड, एक सेकेंड में पाँच पल्स को जनरेट करना है तो उसके लिए एक लॉजिक बनाइए, तो उसके लिए हमारा ये लॉजिक बनेगा जिसमें के की वैल्यू वन पुट करेंगे और के, के, दूसरा के की वैल्यू टू पुट करेंगे। वन मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ऑन होगा और उसके हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए ये जाके ऑफ हो जाएगा। मीन्स टू हंड्रेड मिली सेकेंड इसका टाइम पीरियड हो गया। अगर टाइम पीरियड टू हंड्रेड मिली सेकेंड है तो मिली सेकेंड से हम सेकेंड मानना चाहते हैं तो टू हंड्रेड मिली सेकेंड में अगर पाँच से मल्टीप्लाई कर दें दोनों साइड में, टू हंड्रेड मिली सेकेंड में एक पल्स दे रहा है। यहाँ से यहाँ से कैलकुलेशन कीजिए, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि यही इसका टाइम पीरियड है, तो ये कितना है टू हंड्रेड मिली सेकेंड है। टू हंड्रेड मिली सेकेंड ऑन हुआ, फिर ऑफ हुआ, फिर ऑन हुआ, फिर ऑफ हुआ, यही ना साइकिल रिपीट हो रहा है। तो ऑन ऑफ होने में कितना समय ले रहा है, दो सौ मिली सेकेंड ले रहा है। तो दो सौ मिली सेकेंड में एक पल्स दे रहा है, तो दोनों साइड में फाइव का मल्टीप्लाई कर दिया तो फाइव पल्स, और इधर कितना हो जाएगा एक हज़ार मिली सेकेंड। एक हज़ार मिली सेकेंड को हम एक सेकेंड बोल सकते हैं, एक सेकेंड में पांच पल्स। मीन्स जो हमारा लो स्पीड टाइमर है, लो स्पीड टाइमर जो कहाँ लिख दे, low speed timer, low speed timer हमारा low speed timer five pulse per second generate कर सकता है। एक सेकेंड में पांच पल्स को जनरेट कर सकता है। ये हमारा लो स्पीड टाइमर है, ठीक है। अगर हमारा क्वेश्चन होता कि फाइव पल्स पर सेकेंड जनरेट करने के लिए एक सर्किट बने तो आपको ऐसा एक सर्किट बनाना पड़ता। उम्मीद है कि आप लोग समझ पाए होंगे। तो ये हमारा तो लो स्पीड का था, लेकिन हमारा तो क्वेश्चन हाई स्पीड का है। मैं इसको सिर्फ समझा रहा था ताकि आगे आने वाले क्वेश्चन में आपको समझ में आ जाए। वेट करिए, इसको थोड़ा सा मिटा देता हूँ मैं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। बोर्ड छोटा पड़ रहा है, क्या करें, थोड़ा सा बार बार लिखना मिटाना पड़ रहा है। अब देखिए, अगर हमारा ये फाइव फिफ्टी पल्स पर सेकेंड हमको जनरेट करना है तो हम कैसे कैलकुलेट कैलकुलेशन करेंगे। अब देखिए, desire value is equal to desire value is equal to preset value multiply by time base, यही हमारा फार्मूला है। अब हमने टेन अगर हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर लिया था तो पर सेकेंड ये पांच पल्स जनरेट कर रहा था, एक सेकेंड में पांच पल्स जनरेट कर रहा था। तो अब डिजायर वैल्यू हम एक सेकेंड ले लेते हैं हमको, क्योंकि एक ही सेकेंड में, क्योंकि ये सेकेंड में पूछा है तो इसलिए हम सेकेंड का लेके चल रहे हैं, एक सेकेंड का। ये नहीं बोला कि पांच सेकेंड दस सेकेंड, पर सेकेंड का लेना है तो हम इसीलिए डिजायर वैल्यू एक सेकेंड लिया है। अब प्रीसेट वैल्यू हमको पता नहीं, यही हमको फाइंड आउट करना है। अब डिजायर वैल्यू हम टेन मिली सेकेंड ले लेते हैं, टेन मिली सेकेंड। तो अब प्रीसेट वैल्यू कैसे होगा, preset value equal to one second divide by ten milli second.
अच्छा ऊपर सेकंड है नीचे मिली सेकंड है, तो कटने के लिए ऊपर एक हज़ार लिख दे, एक हज़ार milli second equal to ten milli second, milli second से मिली सेकेंड का जीरो से जीरो गया, means preset value equal to ten hundred आ गया, प्रीसेट वैल्यू हंड्रेड। मीन्स इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर के की वैल्यू आप हंड्रेड पुट करोगे तो ये हमारा एक सेकेंड के लिए टाइमर चलेगा। अगर जिस इसका टाइम बेस अगर टेन मिली सेकेंड है, time base TV time base ten milli second है, इसका मतलब ये अगर के की वैल्यू हंड्रेड पुट करोगे तो टाइमर आपका कितना एक सेकेंड के लिए आपका चलेगा। उम्मीद है कि आप लोग ये समझ पाए होंगे इस बात को। तो अब देखिए अगर के की वैल्यू मैं फिफ्टी कर दूं, दोनों साइड में दो से डिवाइड कर दूं, आधा कर दूं, अगर के की वैल्यू मैं फिफ्टी कर दूं तो ये ये आधा सेकेंड के लिए चलेगा। समझ रहे हैं आप? ऐसे समझिए एक बार, नहीं समझ में आ रहा होगा तो। के की वैल्यू अगर हंड्रेड है, मीन्स के की वैल्यू हंड्रेड पुट करें तो एक सेकेंड के लिए हमारा टाइमर चलेगा। अगर के की वैल्यू मैं फिफ्टी पुट कर दूं तो ये आधा सेकेंड के लिए चलेगा। अच्छा के की वैल्यू फिफ्टी पुट कर दूं, के फिफ्टी पुट कर दूं तो ये कितने सेकंड के लिए चलेगा? मीन्स आधा, मीन्स हाफ सेकंड के लिए चलेगा। हाफ सेकंड मतलब इसको मैं लिख दूं क्या, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड लिख सकता हूं ना। अच्छा एक सेकेंड इक्वल टू एक हजार मिली सेकेंड होता है, एक सेकेंड इक्वल टू एक हजार मिली सेकेंड होता है, तो आधा सेकेंड इक्वल टू मीन्स पाँच सौ मिली सेकेंड, तो यहाँ पे पाँच सौ लिख देता हूँ, दशमलव हटा देता हूँ, पाँच सौ मिली सेकेंड हो गया। अब देखिए पाँच सौ मिली सेकेंड तो एक जीरो से एक जीरो गया, फाइव से फाइव काट सकते हैं, तो के वन मीन्स यहाँ पे फाइव वन और zero means ten milli second. Means अब देखिए अगर मैं के की वैल्यू वन पुट कर दूं, के की वैल्यू वन पुट करूं तो ये टेन मिली सेकेंड के लिए ये टाइमर हमारा चलेगा। अगर ये हमारा, अच्छा टेन मिली, एक चीज और मैं बता दूं, और कहाँ मैं बता दूं, अच्छा और दो सौ से टाइमर दो सौ से दो सौ उनतालीस तक टेन मिली सेकेंड का टाइमर मिलता है। ये अगर टेन मिली सेकेंड का टाइमर चाहिए तो टी दो सौ से दो सौ तेईस। अच्छा ये PLC का मॉडल होगा आपका S A S B S X S C, ये मॉडल है, इसमें इस टाइप का ये टाइमर मिलेगा। मैं इन सब मॉडल के बारे में बता रहा हूँ। तो ये नॉन लेच टाइमर होता है, नॉन लेच टाइमर होता है। अगर आप टी दो सौ चालीस से टी दो सौ पैंतालीस यूज कर लिए तो भी टेन मिली सेकेंड का टाइमर है, बट ये लेच टाइमर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो टाइमर हम यूज कर लेते हैं, मान लो नॉन लेच यूज किया तो टाइमर का नंबर कितना होगा, मैं 200 ले लेता हूँ, टाइमर 200 है और ये 201 टाइमर है।
टाइमर 201, ठीक है। अब देखिए जैसे कि मैं बताया के की वैल्यू वन पुट करेंगे तो टेन मिली सेकेंड के लिए ये ऑन होगा, तो के की वैल्यू वन पुट कर दिया और के की वैल्यू यहाँ पे टू पुट कर दिया तो इसका टाइम पीरियड टू, टाइम पीरियड कितना हो गया, ट्वेंटी मिली सेकेंड हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए, अब देखिए जैसे ही के की वैल्यू वन पुट किया, ये एम जीरो पी बी को प्रेस किया, एम जीरो ऑन हुआ, एम जीरो को ऑन होने से वाई जीरो ऑन हो जाएगा। उसी समय ये हमारा टाइमर चलेगा क्योंकि एन सी से मैंने कनेक्ट किया टी टू के। जैसे ही टी टू कितना चलेगा, यह हंड्रेड, ये प्रीवियस का था। अब देखिए 200 टाइमर, टाइमर नंबर 200 है तो यहाँ पे 200 हम, यहाँ पे 201 लिखना पड़ेगा, 201 और यहाँ पे 200 टाइमर होगा, मीन्स टाइमर का नंबर है। अब के जैसे ही आउटपुट ऑन होगा उसी समय हमारा टाइमर ऑन हुआ। टाइमर में मैंने के लिखा है, मीन्स टेन मिली सेकेंड के लिए ये ऑन हुआ होगा। तो ये आउटपुट हमारे कितने सेकंड के लिए, टेन मिली सेकेंड के लिए ऑन हुआ होगा। तो हमारा एक पल्स कितने सेकंड के लिए मिलेगा, टेन मिली सेकेंड के लिए एक पल्स मिल जाएगा। ये टेन मिली सेकेंड का, टेन मिली सेकेंड का एक पल्स मिलेगा, ये ऑन होगा। जैसे ही इस समय यहाँ पे के वन है तो यहाँ पे भी जब टाइमर चल रहा होगा तो के यहाँ पे भी होगा। जैसे ही के टू ये हुआ, के टू होते ही मीन्स ये के टू होते ही ये टी टू एक्टिव हो जाए, मीन्स दो सौ एक ये टाइमर एक्टिव हो जाएगा। जैसे दो सौ एक, दो सौ एक टाइमर जब एक्टिव होगा तो ये पूरा टाइमर को रीसेट कर देगा, मीन्स आउट। जैसे ही दो सौ होगा ये पूरा टाइमर हमारा रीसेट हो जाएगा, क्योंकि जब ये टाइमर हमारा टेन मिली सेकेंड के लिए ऑन हुआ था, जैसे ही स्विच को प्रेस किया था तो ये ऑन हुआ था, क्योंकि इस टाइमर अभी एक्टिव नहीं हुआ था तो इसीलिए मैंने एनसी यूज किया था, ऑन कर दिया। जैसे ही ये टाइमर एक्टिव होगा इसका एनसी एनओ में कन्वर्ट होगा, आउटपुट हमारा यहाँ पे ऑफ हो जाएगा और ये, ये वन टेन मिली सेकेंड यहाँ पे शो कर देगा। जैसे ये ट्वेंटी मिली सेकेंड होगा, ट्वेंटी मिली सेकेंड होने से ये टाइमर एक्टिव होगा, ये टाइमर के एक्टिव एनओ यूज किया हूँ तो ये पूरा हमारा टाइमर रीसेट हो जाएगा, तो ये एनसी है तो एनसी बन जाएगा। फिर हमारा आउटपुट ऑन हो जाएगा, मीन्स टेन मिली सेकेंड के लिए ये ऑफ हो जाएगा, मीन्स इसका टाइम पीरियड कितना हुआ, ऑन से ऑफ होने में कितना समय लगा, ट्वेंटी मिली सेकेंड, ट्वेंटी मिली सेकेंड के लिए ये ऑन हो गया। ट्वेंटी मिली सेकेंड में एक पल्स देगा। तो अब इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं आप, यहाँ पे ट्वेंटी मिली सेकेंड, ट्वेंटी मिली सेकेंड में एक पल्स देता है, ठीक है, हमको तो एक सेकेंड में चाहिए। तो अब देखिए दोनों साइड फाइव का मल्टीप्लाई कर दिए, थोड़ा हंड्रेड बन जाएगा, two twenty multiply by five milli second, five का मल्टीप्लाई दोनों साइड कर रहा हूँ, one P into five means बीस में पाँच का मल्टीप्लाई होगा हंड्रेड मिली सेकेंड में कितना पल्स मिल गया, फाइव पल्स मिल गया। अब हंड्रेड मिली सेकेंड में तो चाहिए नहीं हमको, तो एक हज़ार मिली सेकेंड में चाहिए, क्योंकि एक हज़ार मिली सेकेंड में को ही हम एक सेकेंड बोलते हैं। तो मल्टीप्लाई बाई दोनों साइड में टेन का मल्टीप्लाई कर दे, hundred multiply by ten milli second equal to five multiply by ten pulse, means ये यहाँ पे टोटल वैल्यू आपको कितना मिल जाएगा, ये टेन में हंड्रेड में टेन का मल्टीप्लाई करेंगे second milli second equal to fifty pulse. ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड में हमारा फिफ्टी पल्स जनरेट हो जाएगा। आप ये टाइमर नंबर 201 यूज कर लो, टाइमर नंबर टाइमर नंबर 200 और टाइमर नंबर 201 यूज कर लो और के की वैल्यू वन और के की वैल्यू टू पुट कर दो तो आपको 50 पल्स पर सेकेंड में जनरेट मिल जाएगा। ये इतना एक सेकेंड में 50 पल्स का मिलना मीन्स आप देख नहीं पाओगे। जब मैं हाई स्पीड काउंटर पढ़ाऊंगा तब मैं यहाँ पे हाई स्पीड एक काउंटर लगाऊंगा, इसके आउटपुट से वाई जीरो का आउटपुट हम मैं लेके एक काउंटर को दूंगा और वो काउंटर हाई स्पीड काउंटर होगा जो इस वैल्यू को काउंटिंग करके आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा ये कि इतना one hundred milli second means one one second में 500 पल्स को जनरेट करके दिखाएगा। मैं जब हाई स्पीड काउंटर पढ़ाऊंगा तो हाई स्पीड काउंटर यहाँ पर ऐड करके इसी प्रोग्राम को मैं 500 पल्स क्रिएट करके मैं दिखा दूंगा। ठीक है, तो अब यहाँ से क्या हमको प्रूफ मिला, यहाँ से एक बात हमको जानने को मिल गया कि अगर टाइम बेस अगर 100 मिली सेकेंड है, 100 मिली सेकेंड है तो ये एक सेकेंड में फाइव पल्स को जनरेट कर सकता है, एक सेकेंड में फाइव। अगर टाइम बेस टेन मिली सेकेंड है, टाइम बेस टेन मिली सेकेंड है तो ये एक सेकेंड में फिफ्टी पल्स जनरेट कर सकता है। अगर मैं ये बोलूं कि एक ऐसा लॉजिक बनाइए जो एक सेकेंड में दस पल्स जनरेट करता है तो आपको टेन मिली सेकेंड का टाइमर लेना पड़ेगा, टेन मिली सेकेंड वाला टाइमर लेना पड़ेगा। क्योंकि अगर फाइव पल्स से मैंने अधिक बोल दिया, क्योंकि मैक्सिमम फाइव पल्स है हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए, अगर फाइव पल्स से ये फाइव पल्स से अधिक तो नहीं दे सकता है जी एक सेकंड में, तो एक सेकंड में मैं बोलूँ फाइव से सिक्स पल्स भी चाहिए तो आपको टेन मिली सेकेंड का टाइमर यूज करना पड़ेगा। और ये टेन मिली सेकेंड वाला टाइमर कितना पल्स मैक्सिमम दे सकता है, तो फिफ्टी पल्स दे सकता है। मीन्स एक सेकंड में फिफ्टी पल्स ये हमारा टाइमर दे सकता है। तो पहला क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमको वन मिली सेकेंड का टाइमर समझना पड़ेगा कि वन मिली सेकेंड का टाइमर क्या होता है। सेम टू सेम ऐसे ही कैलकुलेशन करना बहुत ईजी है, थोड़ा सा आपको लेंदी लग रहा है लेकिन लेंदी है नहीं। आप आ, अच्छा इस कैलकुलेशन को भी समझना बहुत जरूरी होता है, कैलकुलेशन को लोग नहीं बताते हैं क्योंकि जब हाई स्पीड हम पढ़ेंगे तो जब Servo motor Stepper motor के लिए आप प्रोग्रामिंग करोगे तो number of the pulse generate कितना करना ये आपको कैसे पता चलेगा, किसी और से थोड़े ना आप पूछोगे कि मीन्स इतना पल्स हम इस Stepper motor को इतना डिग्री रोटेट करना है, Servo motor को इतना डिग्री रोटेट करना है, या फिर क्लॉक वाइज में 90 डिग्री रोटेट कराना है तो कितना पल्स दे, तो आपको खुद ही कैलकुलेट करना पड़ेगा। इसके लिए आप इस कैलकुलेशन को समझिए, लेंदी मत समझिए। वेट अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं, 500 पल्स पर सेकंड मीन्स 500 पल्स। अब आप समझ गए हो कि अगर 5 पल्स पर सेकंड कहता है तो 100 मिली सेकंड का टाइमर लेंगे, अगर 50 पल्स तक बोल दिया तो हम 10 मिली सेकंड का टाइमर लेंगे। अब ये बोल रहा है 500 पल्स पर सेकंड मीन्स अब इसके लिए हमको 1 मिली सेकंड का टाइमर लेना पड़ेगा। तो अब देखिए जैसे ही मैं बताया था preset value equal to, sorry desire value equal to preset value multiply by time base. अब डिजायर वैल्यू हम एक सेकेंड के लिए निकालते हैं क्योंकि एक सेकेंड में ही पल्स को निकालना है, तो डिजायर वैल्यू हमको एक सेकेंड मिल गया, means one second equal to preset value हमको पता नहीं और टाइम बेस वन मिली सेकेंड है, वन मिली सेकेंड। अब देखो ये अब प्रीसेट वैल्यू इक्वल टू क्या लिख दे, one second divide by one milli second, ऊपर सेकेंड है नीचे मिली सेकेंड है तो सेम यूनिट करने के लिए एक हज़ार लिख दे, एक हज़ार milli second divide by one milli second. One से डिवाइड करने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मिली सेकेंड से मिली सेकेंड गया, मीन्स प्रीसेट वैल्यू आपका निकल के आ गया एक हज़ार। मीन्स के की वैल्यू आप एक हज़ार पुट करोगे तो ये हमारा टाइमर वन सेकेंड के लिए चलेगा, वन सेकेंड के लिए टाइमर चलेगा। अच्छा इस टाइमर, इस टाइमर का नंबर चेंज हो जाएगा क्योंकि मीन्स हंड्रेड मिली सेकेंड का टाइमर का नंबर कुछ और होता है, टेन मिली सेकेंड का नंबर, नंबर कुछ और होता है और वन मिली सेकेंड का नंबर कुछ और होता है। मैं अभी जो मॉडल बताया था अब T two forty six to T two forty nine तक आप ये टाइमर यूज करोगे, आपको ये वन मिली, वन मिली सेकेंड का ये टाइमर हो जाएगा। ये हाई स्पीड टाइमर होता है, वन मिली दो सौ छियालीस से लेकर दो सौ उनचास तक का ये टाइमर है। मीन्स दो सौ छियालीस, दो सौ सैंतालीस, दो सौ अड़तालीस, दो सौ उनचास, ये जो चार टाइमर है वन मिली सेकेंड का टाइमर है। तो इन टाइमर का हमको यूज करना पड़ जाएगा। अब देखिए के की वैल्यू अगर हंड्रेड पुट कर दूँ, सॉरी थाउजेंड पुट कर दूँ, एक हज़ार पुट करूँ तो एक सेकेंड चलेगा। अगर मैं इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई कर दूँ, के हंड्रेड के इक्वल टू वन सेकेंड के जगह यहाँ पर जगह पे एक हज़ार मिली सेकेंड लिख दूँ, क्या एक हज़ार मिली सेकेंड लिख दूँ? अगर एक हज़ार से एक हज़ार काट दे तो के means one equal to one milli second. Means क्या समझ में, अगर के की वैल्यू वन में पुट कर दूं तो वन मिली सेकेंड के लिए ये ऑन होगा। ठीक है, उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे हैं। यही सर्किट है, ये सर्किट का वर्किंग मैं बार बार अभी समझाया था तो मैं बार बार वर्किंग नहीं समझ समझा रहा हूँ। अब मैं इसकी वैल्यू पुट करके आउटपुट को आपको फाइंड करा रहा हूँ। मीन्स के की वैल्यू वन पुट करेंगे तो वन मिली सेकेंड के लिए ऑन होगा। जैसे एक्स जीरो का प्रेस करेंगे एम जीरो ऑन होगा, एम जीरो का ऑन होने से ये टी दो सौ छियालीस, ये, ये हमारा, हाँ ये दो सौ छियालीस टाइमर यूज कर लेता हूँ, ये two forty six means two forty six timer है और ये टू फोर्टी सेवन टाइमर मैं मान लेता हूँ टू फोर्टी सेवन टाइमर है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा two forty seven, two forty seven, टू फोर्टी सेवन। इस इस सर्किट में इसलिए मॉडिफिकेशन कर रहा हूँ, इसके भी प्रोग्राम बनाने के लिए यही सर्किट बनेगा, बस इसमें टाइमर डिफरेंट होगा, टाइमर का नंबर डिफरेंट होगा और प्रीसेट की जो वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ वो डिफरेंट होगा। अगर आप लोगों ने सिर्फ टेन सेकेंड लिया है, हंड्रेड सेकेंड लिया है, मीन्स प्रीसेट की वैल्यू टेन लिया, कभी आपने फाइव नहीं लिया, कभी वन नहीं लिया है, कभी टू नहीं आप लो, आप लोगों ने लिया है, तो मैं वन टू लेके मैं पल्स को जनरेट करना बता रहा हूँ, ठीक है। तो के इक्वल टू वन रखने का मतलब वन मिली सेकेंड के लिए ऑन होगा, जैसे ही पुश प्रेस करेंगे ये आउटपुट ऑन हो जाएगा। आउटपुट जैसे ही वन मिली सेकेंड के लिए टाइमर ऑन हुआ, वन मिली सेकेंड के बाद ये टाइमर एक्टिव होगा। इस टाइमर का मैंने एनसी यूज किया है तो ये एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा, आउटपुट ऑफ हो जाएगा। वन मिली सेकेंड के लिए वन मिली सेकेंड ये चला तो ये भी वन मिली सेकेंड चला हुआ क्योंकि कनेक्शन सेम है। तो जैसे ये टू मिली सेकेंड होगा, टू मिली सेकेंड होने के बाद ये क्या होगा, टू मिली सेकेंड के बाद ये टाइमर हमारा एक्टिव होगा। टू मिली सेकेंड के बाद ये टाइमर दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतालीस का मैं ये यहाँ पे नो यूज किया हूँ तो इसको पूरा टाइमर को रीसेट कर देगा। जैसे ही पूरा टाइमर रीसेट हुआ तो टाइमर की वैल्यू जीरो होगी, फिर ये एनसी बन जाएगा, फिर ये ऑन हो जाएगा। मीन्स अब यहाँ पे समझिए ऐसा हमको एक पल्स मिलेगा, इस तरह का पल्स मिलते हुए जाएगा। मीन्स ये वन मिली सेकेंड के लिए ऑन होगा और वन मिली सेकेंड के लिए ये ऑफ होगा। मीन्स ये ऑन से ऑफ होने में कितना टाइम लग गया टोटल, मीन्स टू मिली सेकेंड का टाइम लग गया। टू मिली सेकेंड के लिए ये चल रहा है, टू मिली सेकेंड में ऑन ऑफ हो रहा है, मीन्स टू मिली सेकेंड में एक पल्स दे रहा है। अब देखिए अगर यहाँ पे मैं बता देता हूँ, मीन्स टू मिली सेकेंड में कितना पल्स दे रहा है, एक पल्स दे रहा है। हमको कितना में चाहिए, एक हजार मिली सेकेंड में कितना पल्स देगा, क्योंकि एक हजार ये मिली सेकेंड हो जाएगा तो इसको हम सेकेंड में बदल लेंगे। तो दो सौ, दोनों साइड में फाइव का पाँच सौ का मल्टीप्लाई कर दे क्या, पाँच सौ मिली सेकेंड, तो वन पल्स मल्टीप्लाई बाई पाँच सौ, दोनों साइड में पाँच सौ का मल्टीप्लाई कर दे ताकि वैल्यू में कोई चेंज ना हो। दो सौ इंटू पाँच सौ में मल्टीप्लाई करेंगे तो थाउजेंड मिली सेकेंड मीन्स पाँच सौ पल्स हो जाएगा। अब थाउजेंड मिली सेकेंड को क्या बोलते हैं, one second, one second means ये पाँच सौ पल्स। अब देखिए ये पाँच सौ एक सेकेंड में पाँच सौ पल्स मिल गया, तो ये क्वेश्चन नंबर सेकेंड का सॉल्यूशन हो गया कि एक पाँच सौ पल्स जनरेट करने के लिए मुझे टाइमर नंबर दो सौ छियालीस, दो सौ सैंतालीस यूज करना पड़ जाएगा और हमको के की वैल्यू वन और टू हमको पुट करना पड़ जाएगा और इससे हम पुट करेंगे तो एक सेकंड में 500 ये पल्स जनरेट हो जाएगा। ये आउटपुट हमारा 500 बार ऑन ऑफ हो जाएगा एक सेकंड के अंदर। लेकिन ये इतना कम टाइम है 500 बार ऑन ऑफ होना, ये आप विजुअलाइज नहीं कर पाओगे, देख भी नहीं पाओगे। इसके लिए आपको फास्ट काउंटर यूज करना पड़ेगा। वो काउंटर हमको काउंटिंग करके बता देगा एक सेकेंड में कि वो कितना काउंटिंग किया है, तो हम इससे बात से अंदाजा लगा लेंगे कि हाँ ये इतना पल्स जनरेट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ऐसे ही हम आ, आ, मतलब मेथड यूज करेंगे और इसी तरह का आउटपुट सर्किट हम बना के Servo motor या Stepper motor को ऑपरेट करने के लिए पल्स को जनरेट करने। उम्मीद है कि इसको आप समझ पाएंगे, इजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, आप, मैं समझता हूँ। अच्छा, जो ये टाइमर का नंबर बता रहा हूँ, ये टाइमर का नंबर मैंने लेक्चर नंबर शायद 14 या 15 बताया, उसको आप देख लीजिए और देख के आप समझ जाओ, काफ़ी इजी था। तो आप अच्छा एक कंक्लूजन में बता दूं, एक चीज़ याद आ गया, मैं कंक्लूजन बता दूं। देखिए अगर 1 2 5 पल्स पर सेकेंड का जनरेट करने की बात आ जाए, आ जाती है, मीन्स ऐसा लिख देता हूँ, 5 पल्स पर सेकेंड की बात आ जाती तो ये मैक्सिमम लिमिट है। अगर 5 पल्स जनरेट करने की बात आ जाती, 5 पल्स पर सेकेंड, तो आप जनरल टाइमर यूज करोगे T zero two T one ninety nine, means ऐसे टाइमर यूज करोगे। और इसकी वैल्यू रेंज कुछ भी हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट PLC में डिफरेंट डिफरेंट रेंज हो सकता है, बट ये चीज़ कॉमन रहेगा जो मैं बता रहा हूँ, ये स्टैंडर्ड है। मीन्स 100 मिली सेकेंड का आप 100 मिली सेकेंड का टाइमर यूज करोगे। अगर 5 मिली सेकेंड का, अगर 1 मिली सेकेंड में 5 पल्स जनरेट करना है तो 100 मिली सेकेंड का, अगर 50 पल्स पर सेकेंड जनरेट करना है मैक्सिमम लिमिट में बता रहा हूं, तो आप 10 मिली सेकेंड का टाइमर यूज करोगे। अगर 500 पल्स पर सेकेंड जनरेट करना है तो आप 1 मिली सेकेंड का टाइमर यूज करोगे, ठीक है। तो मीन्स 1 मिली सेकेंड का टाइमर यूज करके आप पाँच फाइव फिफ्टी कुछ भी जनरेट कर सकते हो, बट इस 10 मिली सेकेंड का यूज करके आप 500 पल्स को नहीं जनरेट कर सकते हो। वो, अ, 100 मिली टाइमर, 100 मिली सेकेंड का टा-, टाइमर यूज करके आप ना ही पच-, 50 को यूज कर सकते हो, ना ही अच्छा 1 मिली सेकेंड से आप ये दोनों वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, 5 और 50 वैल्यू पल्स को जनरेट कर सकते हो, ठीक है। बट इन दोनों से ये नहीं फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि ये सबसे बड़ा है, 500 पल्स को जनरेट कर सकता है तो 50 क्यों नहीं कर सकता है, पा-, 5 क्यों नहीं कर सकता है, तो ये कर लेगा। अब ये 50 है, 50 5 को कर लेगा जनरेट, लेकिन 50 क्या 500 को जनरेट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। मीन्स ये मैक्सिमम लिमिट लिखा है। तो आप जब भी पल्स जनरेट की बात आती है तो आप इस वैल्यू की याद रखोगे कि 5 पल्स को जनरेट करना होगा मैक्सिमम, तो 100 मिली सेकेंड और 50 तक करना है तो 10 मिली सेकेंड का टाइमर यूज करके आप कर सकते हो। चाहो तो आप 1 मिली सेकेंड का भी टाइमर यूज करके कर सकते हो। अगर 500 पल्स जनरेट करना की बात आ जाती है तो ना ही 100 मिली सेकेंड का टाइमर यूज कर पाओगे, ना ही 10 मिली सेकेंड का टाइमर यूज कर पाओगे। उसके लिए 1 मिली सेकेंड का टाइमर आपको चाहिए। अच्छा, उम्मीद है कि आप कैलकुलेशन समझ, समझ गए होंगे, इजी कैलकुलेशन था, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन को सॉल्व करा देता हूं और इसके बाद टाइमर को हम, अ, और टॉपिक को छोड़ेंगे और इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे जो, और इसके बाद जो इंस्ट्रक्शन यूज करूँगा काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन होगा, क्योंकि उसके माध्यम से अभी तक हम प्रोग्राम को मैनुअली बना रहे थे, उसमें जो आगे इंस्ट्रक्शन यूज करूँगा उसमें हम प्रोग्राम को ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों मोड में ऑपरेट करेंगे। हम चाहें तो प्रोग्राम ऑटोमेटिक भी चला सकते हैं, उसी प्रोग्राम को चाहें तो मैनुअली चला सकते हैं। उसके लिए हम इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट आने वाला लेक्चर है। अभी इस पर एक और क्वेश्चन सॉल्व करा दूं मैं। तो ये स्पेशल टाइमर है, मीन्स जिसका टाइम भी टेन मिली सेकेंड है, वन मिली सेकेंड है, तो थोड़ा सा डिफरेंट है, बट आप थोड़ा समझोगे तो अच्छा लगेगा, काफ़ी लेक्चर में मज़ा आने वाला है आपको। आप समझ जाओगे तो आपको लगेगा कि हाँ मैं टाइमर के बारे में काफ़ी कुछ समझ गया हूँ। हाँ दोस्तों, मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ कि अच्छा इस टाइप का कंटेंट आपको यूट्यूब पे नहीं जल्दी मिलेगा, आप अगर सर्च भी करोगे तो इस टाइप का कंटेंट नहीं मिलेगा जल्दी, तो थोड़ा सा डिफरेंट आपको लगेगा, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, तो कृपया आप इसको समझना। अब ये बोल रहा है question number three, make a logic diagram for on the bulb three second के लिए। थ्री सेकंड के लिए बल्ब को ऑन कराने के लिए एक प्रोग्राम लिखिए, बड़ा ईजी है। टाइम रेजुलेशन, जिसका टाइम रेजुलेशन हंड्रेड मिली सेकेंड है, टेन मिली सेकेंड है या वन मिली सेकेंड है, या इसके जगह पे ऐसा भी लिख सकता है जिसका टाइम रेजुलेशन ऐसा, दोस्तों ऐसे भी लिख सकता है टाइम रेजुलेशन, जिसका टाइम रेजुलेशन 0.1 सेकेंड है, दूसरा बोल दे 0.01 सेकेंड है, या फिर ऐसे बोल जाए 0.001 सेकेंड है। इसके लिए आप एक प्रोग्राम बनाइए जिसका टाइम रेजुलेशन इतना है, तो टाइम रेजुलेशन बोले या टाइम बेस बोले बात एक ही है। अगर 0.1 सेकेंड है तो आप इससे कंफ्यूज नहीं होना कि ये 0.1 सेकेंड लिख दिया इसका क्या मतलब हुआ, इसको आप मिली सेकेंड में बदल सकते हो। अगर आप 10 मिली हंड्रेड मिली, 10 मिली और 1 मिली सेकेंड में ही आपको अगर मतलब कंसेप्ट को पता चल पाता है तो आपको ये वैल्यू उसी में कन्वर्ट कर लीजिए, अदरवाइज आप उसमें नहीं कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप सिंपली ऐसे भी समझ सकते हैं कि zero point one milli, zero point one second, zero point zero one second, zero point zero zero one second. अच्छा, ये पॉइंट में लिख दिया गया, इसी को आप चाहो तो मिली सेकेंड में लिख सकते हो। अच्छा, आप इसको कैसे कन्वर्ट कर लोगे? अच्छा, कन्वर्जन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि 0.1 सेकेंड मीन्स ये मिली सेकेंड में कितना होता है। आप जानते हो एक हज़ार मिली सेकेंड इक्वल टू एक सेकेंड होता है, आप ये जानते हो, ठीक है। तो ये क्या था, 0.1 सेकेंड मीन्स दोनों साइड में आप 10 से डिवाइड कर दो, दोनों साइड में 10 से डिवाइड करोगे, एक जीरो से एक जीरो गया, 100 milli second equal to 10 से डिवाइड करेंगे, 1 में 10 से डिवाइड करेंगे तो 0.1 सेकेंड आ जाएगा। मीन्स 0.1 सेकेंड के जगह पे आप 100 मिली सेकेंड लिख सकते हो।
अच्छा ऐसे ही इसको भी लिख सकते हो, इजी कैलकुलेशन है, बस कन्वर्जन है, कुछ नहीं। Zero point zero one second का वैल्यू आपको कैलकुलेट करना है, तो आप जानते हो एक सेकेंड इक्वल टू एक हज़ार मिली सेकेंड, ठीक है। तो अब एक सेकेंड है और ये वैल्यू हमको फाइंड आउट करना है, तो ये कब मिलेगा, एक हंड्रेड से डिवाइड कर दो, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, वन में हंड्रेड से डिवाइड करोगे आप तो ये दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, मीन्स जीरो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा। और यहाँ पे मीन्स सौ से डिवाइड इधर भी तो करना पड़ेगा, दोनों साइड में, जिसे जीरो से जीरो गया means ten milli second, means zero point zero one को आप लिख सकते हो टेन मिली सेकेंड, तो ये ऑब्वियसली वन मिली सेकेंड होगा, वन मिली सेकेंड। तो आप ऐसा कन्वर्ट कर सकते हो, इजी है, चाहे ऐसे लिखे चाहे ऐसे लिखे, आप कंफ्यूज नहीं होगे होना। बस मैं आपसे ये बता रहा हूँ कि आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, अब बात समझ जाइएगा। अब देखिए सिंपल प्रोग्राम अगर आप ये बात समझते हैं तो यहाँ पे एक एक्स जीरो का पुश बटन ले लिए, यहाँ पे एक आपने मेमोरी बिट को ऑन करा लिया, क्योंकि कांस्टेंट पावर टाइमर को चाहिए तो इसीलिए हम मेमोरी बिट को होल्डिंग दे देते हैं एम जीरो, और इस एम जीरो से एम जीरो का एन ओ यूज कर लेते हैं, एम जीरो एन ओ से यहाँ पे एक आउटपुट वाई जीरो जो हमारा बल्ब है ऑन करा लेता हूँ। अगर तीन सेकंड के लिए चाहिए तो इसी एम जीरो से एक हम टाइमर यूज कर लेता है, और ये जिसका टाइम बेस हंड्रेड मिली सेकंड है तो जनरल टाइमर यूज कर लेंगे, तो T zero T one T two कुछ भी यूज कर सकते हो, zero two one ninety nine तक। तो ये T M R T one और ये अच्छा हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए मीन्स तीन सेकेंड के लिए ऑन कराना, तो, तो तीन सेकेंड के लिए कितना करोगे, three multiply by ten means K की वैल्यू थर्टी पुट करोगे। ये desire value equal to preset value into time, time value के अनुसार ये मैं निकाला हूँ। अच्छा ये लेक्चर नंबर फोर्टीन फिफ्टीन में समझाऊँ, आप उसमें समझ लो, अभी तो मुझे उम्मीद है कि समझ गए हो। के थर्टी, के थर्टी यहाँ पे लिख दो। जैसे ही ये एम जीरो को ऑन कर, एक्स जीरो को प्रेस करें, एम जीरो ऑन होगा, एम जीरो के ऑन होने से एन ओ एन सी में कन्वर्ट होगा, आउटपुट ऑन हो जाएगा। आउटपुट के ऑन होते ही मीन्स जब आउटपुट ऑन होगा उसी समय हमारा टाइमर चलने लगा। थर्टी सेकेंड के बाद आउटपुट को ऑफ कर देना है, तो फिर इस टी वन टाइमर का एन सी में यूज कर लेता हूँ, यहाँ पे टी वन, ये हमारा प्रोग्राम बनकर तैयार हो गया ये। अच्छा ठीक है, अब ये बोल रहा है कि टेन मिली सेकेंड के लिए, तो टेन मिली सेकेंड के लिए क्या करेंगे, थ्री सेकेंड के लिए ऑन कराना है और टाइम बेस टेन मिली सेकेंड है तो थ्री मल्टीप्लाई, जिसका टाइम बेस टेन मिली सेकेंड है उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दें तो के की वैल्यू तीन सौ। अच्छा ये कैसे आ रहा है इसको एक बार बता ही देता हूँ। Desire value equal to preset value multiply by time base. अब डिजायर वैल्यू हमको थ्री सेकेंड है, three second equal to preset value मुझे पता नहीं है, यही तो कैलकुलेट करना है। टाइम बेस टेन मिली सेकेंड है। अब देखो प्रीसेट वैल्यू इक्वल टू तीन और सेकेंड है तो एक हज़ार का मल्टीप्लाई करके मिली सेकेंड लिख दूँ, और ये हंड्रेड का means ten milli second, milli second से मिली सेकेंड का जीरो से जीरो गया, means three multiply by hundred mean तीन सौ। अब के की वैल्यू यहाँ पे क्या पुट करोगे, के की वैल्यू आप तीन सौ पुट कर दो। अच्छा अब टाइमर कौन सा यूज करोगे, टेन मिली सेकेंड के लिए मैं बताया था टी जीरो 200 से लेके टी 245 तक होता है। 245 मीन्स 240 तक आप नॉन लैच मिलेगा, 240 से 245 लैच मिलेगा। तो आप कोई भी एक टाइमर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे टी 200 यूज़ कर लो, टी 200 और यहाँ पे टी 200, ये सॉल्व हो जाएगा। सिमिलरली वन मिली सेकेंड के लिए 245, सॉरी 246 से लेके दो सौ उनचास तक होता है। तो टाइम बेस की वैल्यू अब क्या, यहाँ पे 300 है तो 3 सेकेंड के लिए 1000 से मल्टीप्लाई हो जाता है, मीन्स 3000 के की वैल्यू अब 3000 रख लोगे और यहाँ पे टाइमर का नंबर चेंज करके 246 कर दो या 246, मीन्स ये सर्किट बनके तैयार हो गया। दोस्तों ये था स्पेशल टाइमर पे कुछ क्वेश्चन था। मैंने इस क्वेश्चन के इस वीडियो के अंत में मैं आपको एक डिस्क सॉरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक pdf दूंगा, उस पर कुछ Question बेस्ड हैं जो स्पेशल टाइमर पे हैं, मीन्स जिसका टाइम बेस वन मिली सेकेंड है, टेन मिली सेकेंड है, उसको आप सॉल्व करिए। अगर नहीं समझ में आता है तो फिर हमसे पूछिए, मैं उसका भी सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड किसी तरह का सुझाव या शिकायत हो तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं, हम उसको सुधार करेंगे। अच्छा दोस्तों एक रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से, अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।